Welcome to online study classes. आज हम आपके साथ january month का current affair डिस्कस करने जा रहे हैं। हमने जो है दिसंबर मंथ्स का भी current affair डिस्कस किया था, जिसको दो पार्ट में डिस्कस किया था। आप हमारे चैनल्स के प्लेलिस्ट में जाकर दिसंबर का current affair देख सकते हैं। वो दो पार्ट में है, आधा आधा घंटे का है, हाफ हाफ आवर का। ये जो है हम जो january का जो current affair आपके साथ डिस्कस करेंगे, ये भी आ, दो पार्ट में रहेगा। अगर ज़्यादा current affair और देखते हैं, अगर होता है तो तीन पार्ट में भी कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करेंगे कि दो ही पार्ट में आपका ख़त्म कर दें ये january का current affair. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किया है जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो लोग एसएससी का एग्जाम देने जा रहे हैं, बैंकिंग से रिलेटेड एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं, वहाँ पर current affair तीन चार मार्क्स का निश्चित रूप से पूछता है, तो वहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। बैंकिंग में तो कहिए कि बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। अगर मेंस का एग्जामिनेशन में आ, मतलब बैंकिंग से रिलेटेड जो भी current affair आते हैं तो वो कभी-कभी छः सात भी हो जाते हैं, इसलिए जो है उन लोगों के लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो स्टार्ट करते हैं january month का ये current affair को। फर्स्ट क्वेश्चन है कि who is the new chief of army staff of Indian army. मतलब इंडियन आर्मी का जो है नए जो आर्मी चीफ बनाया गया है, new chief of Indian army का जो कौन है, तो इसको देखिए ये है बिपिन रावत। बिपिन रावत को जो है आर्मी स्टाफ का, इंडियन आर्मी का जो है न्यू चीफ बनाया गया है बिपिन रावत को। बिपिन रावत के बारे में आपको बता दें कि ये मैन ऑफ सर्जिकल स्ट्राइक कहलाते हैं इंडिया के। इन्होंने मतलब नॉर्थ ईस्ट के क्षेत्र में या पाकिस्तान के बॉर्डर का क्षेत्र हो या चाइना का बॉर्डर का क्षेत्र हो, जहां भी सर्जिकल स्ट्राइक हुआ है आ, उसमें बिपिन रावत का बहुत ही बड़ा योगदान रहा है। इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से, बखूबी तरीके से सर्जिकल स्ट्राइक किया है। तो ये अच्छे प्लानर हैं, बहुत अच्छा इंटेलिजेंस है इनके पास, तो इसलिए जो इन्हें आ, आर्मी का जो है न्यू चीफ बनाया गया है बिपिन रावत को। इसका नाम आपको याद रखना है, ये आपके एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। New chief of Indian army Bipin Rawat. Who has been named as the new prime minister of Romania. Romania का न्यू प्राइम मिनिस्टर किसे बनाया गया है, तो ये है सोरिन सोरिन ग्रिंडेनु। ये जो है सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं, ये सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं सोरिन ग्रिंडेनु। ये इसको जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ रोमानिया बनाया गया है। Who has been named as the new prime minister of Romania, ये है Sorin Grindeanu, social democratic party के हैं, एसडीपी के। फिर है इकांथारो वीके पाटिल।
Ekantharao Vikhe Patil who recently passed away was the well known politician of which state. किस स्टेट के वेल नोन पॉलिटिशियन थे? देखिए दो क्वेश्चन यहाँ से बनता है। पहला ये पूछा जाएगा कि जो इकहनथारो वीके पाटिल है वो किस क्षेत्र से रिलेटेड है। पहला क्वेश्चन ये है, तो आपको उसमें बताना है कि वो पॉलिटिशियन थे। दूसरा ये क्वेश्चन पूछा जाए जो कि हम बनाए हुए हैं कि किस स्टेट के पॉलिटिशियन थे, तो ये महाराष्ट्र के थे। महाराष्ट्र के पॉलिटिशियन थे जो कि रिसेंटली पास्ट अवे हो गया, जिनके, अ, अ, मतलब देहांत हो गया रिसेंटली। और इनको जो है नीक मतलब लोग वहाँ प्यार से जो है बाला साहेब वीके पाट-, अ, पाटिल भी बोल, बोलते थे वहाँ के लोग, बाला साहेब वीके पाटिल महाराष्ट्र के लोग बोलते थे। चौरासी साल की उम्र थी इनकी। अ, ये कांग्रेस लीडर थे और आठ बार एमपी के चुनाव में जीते हुए थे। आठ बार इन्होंने एमपी का चुनाव जीता था, लेकिन बाद में इन्हें जो रिसेंटली जो है उन्होंने एनडीए को भी ज्वाइन कर लिया था। तो ये आपको याद रखना है बाला साहेब विखे पाटिल का बारे में। Kush Bhagat, Kush Bhagat is associated with which sport, इसका नाम काफी फेमस रहा मीडिया में, ठीक है। कुश भगत का january month में, तो ये कुश भगत का जो किस खेल से एसोसिएटेड है, किस स्पोर्ट को खेलते हैं, तो ये चेस को खेलते हैं। कुश भगत जो है चेस से रिलेटेड है। कुश भगत ने तीन गोल्ड मेडल जीता, तीन गोल्ड मेडल जीता है कुश भगत ने। First western Asia youth championship जो कि यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ, यूएई में हुआ है, हुआ था first western Asia youth chess championship, इसमें तीन गोल्ड मेडल जीता इसने। आपको बता दें कि ये कुश भगत जो है मुंबई का रहने वाला है, महाराष्ट्र स्टेट में, और ये स्टैंडर्ड टू का स्टूडेंट है, स्टैंडर्ड टू का स्टूडेंट है कुश भगत। इन्होंने तीन गोल्ड मेडल जीता है first western Asia youth championship में, ठीक है। फिर है where is the headquarter of the International Federation of Football History and Statistics. तो कहता है कि हेडक्वार्टर कहाँ है, ये आपसे कभी-कभी जो ये क्या करते हैं कि ये पूछ लेते हैं I F F H S, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। तो उस टाइम में आपको जो है I F F H S का फुल फॉर्म आपको पता रहना चाहिए। ये फुल फॉर्म आप लोग याद रखिएगा कि I F F H S का फुल फॉर्म होता है International Federation of Football History and Statistics. International federa-, Federation of Football History and Statistics I F F H S का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो यह है स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड में है लॉसेनी, स्विट्जरलैंड लॉसेनी जगह का नाम है, लॉसेनी स्विट्जरलैंड में, यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। फिर है India's first ट्रांस ट्रांसजेंडर, आप लोगों को पता है कि अब जो एसएससी का भी जो फॉर्म आता है उसमें भी लिखा रहता है मैन, वुमेन या ट्रांसजेंडर। तो ये ट्रांसजेंडर को मतलब अब जो है वैलिडिटी दे दिया गया है government of Supreme Court of India ने ट्रांसजेंडर को भी मतलब वो अधिकार प्रोवाइड किया है जो कि मेंस और वुमेन को प्रोवाइड है। तो इंडिया का फर्स्ट ट्रांसजेंडर स्कूल, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, देखिए इसमें दो क्वेश्चन बनेगा कि इंडिया का फर्स्ट ट्रांसजेंडर स्कूल कौन सा है, तो ये है सहज इंटरनेशनल। सहज इंटरनेशनल ये जो है इंडिया का फर्स्ट ट्रांसजेंडर स्कूल है। पूछा जाएगा कि इंडिया का first transgender school Sahaj International has started in which state, किस स्टेट में स्टार्ट किया गया है, तो ये केरल में किया गया है। केरल स्टेट में जो है इंडिया का first transgender school Sahaj International start किया गया है। ये स्कूल जो है ट्रांसजेंडर लोगों के लिए उसके जॉब अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगा, उसे एजुकेशन प्रोवाइड करेगा और उनको जो बेसिक नीड्स है उस चीज़ को प्रोवाइड करेगा ये ट्रांसजेंडर का स्कूल जो है सहज इंटरनेशनल। तो इससे क्या होगा कि एक जो इक्वलिटी की भावना है वो इक्वलिटी की भावना डेवलप होगी और उनके अंदर जो हीन भावना के जो कुछ लोग शिकार हो जाते हैं इस तरह के ट्रांसजेंडर में कि उन्हें कोई जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, उन्हें किसी भी मतलब मुझे उसे हे दृष्टि से समाज में देखा जा रहा है, तो इस तरह की भावनाएँ खत्म होगी। तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है केरल गवर्नमेंट के द्वारा और केरल गवर्नमेंट ने इसे अच्छे से अभी मतलब इस्टेब्लिश किया है और मुझे लगता है कि आगे चलकर हर एक स्टेट में इस तरह की स्कूल होनी चाहिए। तो चलिए चलते हैं और नेक्स्ट general awareness का क्वेश्चन को। क्वेश्चन है seventh number, which state government has recently declared 50% reservation in judicial service for OBC, SC, ST and EBC. तो किस स्टेट गवर्नमेंट ने 50% रिजर्वेशन को मतलब पूरी मान्यता दे दिया जुडिकल जुडिशियल सर्विस में, किसके लिए? ओबीसी के लिए, एससी के लिए, एसटी और ईबीसी के लिए। तो ये दिया है बिहार गवर्नमेंट ने। जो लोग बीएसएससी का एग्जाम देने जा रहे हैं और जो लोग bpsc का एग्जाम देने जा रहे हैं वो लोग के लिए ये सोचिए तो निश्चित रूप से ये क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा कि 50% रिजर्वेशन जो है कौन सा स्टेट गवर्नमेंट दिया है जुडिशियल सर्विस में ओबीसी, एससी, एसटी और ईबीसी के लिए, वो है बिहार स्टेट गवर्नमेंट ने दिया है। पहले आपको बता दें कि जो सब ऑर्डिनेट जुडिशियल सर्विस था इसमें था 50% रिजर्वेशन जो बिहार गवर्नमेंट प्रोवाइड करती थी, लेकिन अब जो है बिहार गवर्नमेंट के नए कानून के अनुसार सुपीरियर जुडिशियल सर्विस जो है उसमें भी 50% रिजर्वेशन का प्रावधान कर दिया गया है। तो इसलिए अब बोथ सुपीरियर जुडिशियल सर्विस और सब ऑर्डिनेट जुडिशियल सर्विस दोनों में बिहार गवर्नमेंट जो है 50% रिजर्वेशन देगी OBC, SC, ST and EBC category के लोगों को।
एट्थ नंबर क्वेश्चन है कि who have been chosen for the 2016 Navelkhan award for Bharatiya Jnanpith. तो भारतीय ज्ञानपीठ में नवेलियन अवार्ड 2016 का किसे मिला है? दो यंग राइटर है सारधाना और कुमार देवांश, ये दोनों यंग राइटर हैं। इन दोनों को जो है 2016 नवेल नवले खान अवार्ड से, भारतीय ज्ञानपीठ अवार्ड से इसे कन्फर्ट किया गया है, इन्हें सम्मानित किया गया है। तो ये क्वेश्चन आपसे आ सकता है। इनका जो बुक है शारदा का, ये है हवा में फदफदाती चिट्ठी, हवा में फदफदाती चिट्ठी। और कुमार देवांश जो है पोयम ए पोएट है, इन्होंने पोयम जो लिखा है आकाश में दे, आकाश में दे, ये जो है दो लोग हैं जिससे कि 2016 नवेल खान अवार्ड फॉर भारतीय ज्ञानपीठ के लिए सम्मानित किया गया है। फिर चलते हैं which of the following banks has tie up with online portal magic bricks dot com. ये एकदम बैंकिंग का श्योर शॉर्ट क्वेश्चन है। मैजिक ब्रिक्स डॉट कॉम के साथ जो है which of the following banks has tied up with online portal for magic bricks dot com to conduct joint marketing activities. Joint marketing activities के लिए मैजिक ब्रिक्स डॉट कॉम के साथ किसने पार्टनरशिप किया है? तो ये पार्टनरशिप किया है, देखिए I S S I bank, P N B bank, H D F C bank, S B I, State Bank of India ने जो है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने मैजिक ब्रिक्स डॉट कॉम के साथ ज्वाइंट मार्केटिंग एक्टिविटीज किया है। अब जो magic bricks dot com online जो पोर्टल है, इस पर जो है एस बी आई अप्रूव्ड जो है मतलब सामान प्रोवाइड होंगे, मिलेंगे आपको। तो ये मैजिक ब्रिक्स डॉट कॉम ये दोनों मिलकर जो है एक पार्टनरशिप किए हैं और उन्होंने एक स्लोगन भी दिया है, लॉन्च किया है, एक कैंपेन लॉन्च किया है। उस कैंपेन का नाम है seal the deal. Seal the deal ये जो है एस बी आई और मैजिक ब्रिक्स दोनों ने मिलकर लॉन्च किया है campaign seal the deal, seal the deal, ठीक है। तो ये आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए कि S B I plus magic bricks dot com के साथ ज्वाइंट मार्केटिंग हुआ एक्टिविटीज। फिर है बुक से आप जानते हैं कि रिलेटेड न्यू बुक से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं एग्जामिनेशन में। तो the book the secret code, the secret code has been authorised by whom, किसके द्वारा ऑथराइज किया गया है? तो ये है गेरालेंडी ब्रुक्स, गेरालैंड, गेरालेंडी ब्रुक्स ये जो है ये वही राइटर है जिन्होंने कि, जिसे कि पुलिट्जर प्राइज से सम्मानित किया गया था। पुलिट्जर प्राइज से ये विनर है ये जेरालेंडी ब्रुक्स, इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनको जो है पुलिट्जर प्राइज भी दिया गया है। तो ये द सेक्रेट कोड बुक का जो है राइटर है गेरालेंडी ब्रुक्स। और इनके और भी जैसे इनका जो नॉवेल है द सेक्रेट कोड, ये जो है लाइफ ऑफ किंग डेविड, आ, ये जो है किंग डेविड के लाइफ पर जो है आधारित इनका नॉवेल्स है द सेक्रेट कोड।
फिर who has been appointed as the new chairman of the UPSC? Very important question. Who has been appointed as the new chairman of the UPSC? UPSC का नए चेयरमैन किसे बनाया गया है, अपॉइंट किया गया है? तो यूपीएससी का पहले फुल फॉर्म आप लोग इस चीज़ को याद रख लीजिएगा, union public service commission. SSC का फुल फॉर्म होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। तो एसएससी, यूपीएससी, यूपीएससी बहुत ही हाई लेवल के एग्जामिनेशन कंडक्ट कराते हैं। तो ये जो है चेयरमैन जो इनका बनाया गया है वो है David R Syiemlieh, David R Syiemlieh, और ये मेघालय स्टेट के हैं, मेघालय राज्य के निवासी हैं। तो David, professor David R Syiemlieh, इनको जो है यूपीएससी का चेयरमैन, नया चेयरमैन बनाया गया है, डेविड आर श्यामली। 2018 तक शायद रहेंगे ये, ठीक है, जब तक ये रिटायर नहीं होते तब तक ये रहेंगे 2018 तक शायद। फिर चलते हैं, which Indian, which Indian origin British professor, Indian origin के हैं, भारतीय मूल के निवासी हैं ये। British professor has been honoured with the Queen Elizabeth second knighthood. तो Indian origin British professor has been honoured with Queen Elizabeth second knighthood, ये इन, इस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया, ऑनर्ड किया गया है? तो ये है प्रोफेसर शंकर बाला सुब्रमण्यम। प्रोफेसर शंकर बाला सुब्रमण्यम, इन्होंने जो है डीएनए सीक्वेंसिंग, मेडिसिन, बायोलॉजी से रिलेटेड चीज़ों पर अपना काम किया है, इसलिए जो इन्हें, अ, प्रोफेसर शंकर बाला सुब्रमण्यम को, अ, क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड नाइटहुड, अ, से कन्फर्ट किया गया है, सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट चलते हैं, who is the newly elected chief justice of Pakistan? Pakistan का न्यूली इलेक्टेड चीफ जस्टिस कौन है? तो ये है मा-, मायन साकिब निसार। मायन साकिब निसार पहले जो है ये लाहौर हाई कोर्ट के जज थे, लाहो-, लाहौर जो है हाई कोर्ट के जज थे आ, मायन साकिब निसार, इसे जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया गया है। चलते हैं, the Vargar Dhanoa festival of which state? ये जो है वारगर धनोआ ये फेस्टिवल है किस स्टेट में मनाया जाता है? तो ये उड़ीसा में मनाया जाता है। इधर रिसेंटली इसको मनाया गया है, वर्गर धनोआ फेस्टिवल ये उड़ीसा में मनाया गया है। ये लगभग बारह दिन का फेस्टिवल होता है, ठीक है, वारगर धनोआ। तो ये काफ़ी धूमधाम से मनाया गया वहाँ पर। Author of book scatter souls, scattered soul इस बुक के लेखक कौन है? तो ये है शहनाज बशीर। शहनाज बशीर काफ़ी फेमस बुक है स्केटर्ड सोल।
इसमें जो है जो कश्मीर के घाटी में, कश्मीर के वैली में जो लोग रहते हैं, उनके लाइफ लॉस, उनके डेथ, उनके बारे में बताया गया, उनकी जीवनी के बारे में बताया गया है। तो शहनाज वसीर ने बहुत अच्छे से इस बुक को वहाँ के लोगों के बारे में, ये एक प्रकार से सोचिए स्केटर्ड जो सॉल्स है ये कलेक्शन ऑफ स्टोरीज है, वहाँ के कश्मीर के लोगों के स्टोरीज बताए गए हैं जो कि घाटी में रहते हैं, किस तरह से उनकी ज़िंदगी है। फिर है who has been awarded scroll of honour by government of India to promote cashless transaction. तो स्क्रॉल ऑफ ऑनर से किसे सम्मानित किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा? तो यह है गौरव गोयल। गौरव गोयल को सम्मानित किया गया है स्क्रॉल ऑफ ऑनर से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। ये डीएम है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है अजमेर के। तो अजमेर जो टॉप फाइव जो कैशलेस डिस्ट्रिक्ट है इंडिया का, उसमें अजमेर का भी नाम आता है। तो गौरव गोयल ने बहुत ही अच्छे से कैशलेस ट्रांजैक्शन को प्रमोट किया अजमेर के अंदर, तो इसलिए इसे जो स्क्रॉल ऑफ ऑनर से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सम्मानित किया। फिर है the Haj committee, Haj committee of India, जिसको कि एस सी ओ आई बोलते हैं शॉर्ट में, हज कमिटी ऑफ इंडिया, इसका काम क्या है पहले ये जान लीजिए कि हज कमिटी ऑफ इंडिया का है जो लोग हज की यात्रा पर जाते हैं उसके लिए जो जितने भी फैसिलिटीज हैं वो प्रोवाइड करना होता है, ठीक है। तो ताकि उनको जाने में कोई तरह का प्रॉब्लम नहीं हो, उसके रहने की अच्छी व्यवस्था हो, उनके खाने की व्यवस्था हो, मतलब ये काम करती है हज कमेटी ऑफ इंडिया। तो ये एक स्टेचुअरी बॉडी है। तो पूछता है कि किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, किस यूनियन मिनिस्ट्री के अंदर आता है, तो ये आता है ministry of minority affairs. Ministry of minority affair के अंदर आता है Haj committee of India. Which state government has signed M O U, memorandum of understanding, small में यहाँ यू लिखते हैं, स्मॉल में ओ लिखते हैं, कैपिटल में यू, तो ऐसे लिखते हैं एम ओ यू। तो which state government have signed memorandum of understanding to prepare state resident database. State resident database के लिए किसने जो है स्टेट मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है साइन किया है गवर्नमेंट से, तो ये है हरियाणा एंड आंध्र प्रदेश। हरियाणा और आंध्र प्रदेश ने जो है साइन किया MOU to prepare state resident database, ठीक है। Who is the newly appointed secretary in the ministry of tribal affair? Who is the newly appointed, कौन न्यूली अपॉइंटेड सेक्रेटरी है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर में? तो यह है अनूप श्रीवास्तव। अनूप श्रीवास्तव जो है आईएएस थे, है 1981 बैच के असम मेघालय कैडर के, असम मेघालय कैडर के आईएएस ऑफिसर हैं 1981 बैच के अनूप श्रीवास्तव। इसको जो है अपॉइंट किया गया है secretary of ministry of tribal affair.
Who wins Australian Open 2016 women title, ये अभी एकदम काफ़ी फेमस हुआ था, ये इधर ही रिसेंट की, पूरा रिसेंट है, लगभग ये 28 january की, 28 या 29 की बात है। Who wins the Australian Open 2017 women title, तो ये सेरेना विलियम्स ने, इन्होंने अपने बहन जो है वे-, वेनस विलियम्स को हराकर जो है इन्होंने ये ऑस्ट्रेलियन ओपन, अ, 2017 वुमेन टाइटल अपने नाम किया है। मैं आपको बता देता हूँ कि ये सेरेना विलियम्स जो है बहुत ही फेमस टेनिस की खिलाड़ी हैं और 7 बार इसे वर्ल्ड में नंबर 1 रैंकिंग प्राप्त हुआ है। 7 बार, 7 टाइम ऐसा हुआ है जिसमें इसे वर्ल्ड नंबर 1 रैंकिंग मिला है। और ये जो है, ये देख लीजिए, इसका twenty third grand slam title था, ये 23वां ग्रैंड स्लैम टाइटल था, जो कि मतलब समझ सकते हैं कितना ये, आ, मतलब फेमस खिलाड़ी है। तो इन्होंने, आ, ये 35 साल इनकी उम्र है लगभग। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2017 वुमेन टाइटल जो है सेरेना विलियम्स के नाम हुआ इस बार। इन्होंने हराया अपनी बहन को ही, वेनस विलियम्स को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 21 number first Indian post office passport Seva Kendra, short में क-, क्या बोलते हैं, P O P S K, first Indian, देखिए passport P O P S K का पासपोर्ट पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र has been inaugurated in which city, किस सिटी में इनॉग्रेट किया गया? तो ये मैसूर में किया गया, कर्नाटक में, ठीक है। ये मैसूर कर्नाटक में इनॉग्रेट किया गया है, अ, उद्घाटन किया गया पी ओ पी एस के यानी पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र। अ, कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, तो देखिए इसको क्या बोलते हैं, सी आई आई, शॉर्ट में इसको बोलते हैं confederation of Indian industry partnership summit 2017 has been started in which state, किस स्टेट में स्टार्ट किया गया? तो ये आंध्र प्रदेश स्टेट में किया गया, विशाखापत्तनम में। आंध्र प्रदेश में विशाखापत्तनम एक जगह है, काफी फेमस जगह है आंध्र प्रदेश का। तो यहाँ पर जो है सी आई आई पार्टनरशिप समिट 2017 जो है स्टार्ट किया गया। Who is the number 1 batsman as per ICC ODI ranking, तो इंटरनेशनल जो क्रिकेट काउंसिल है, आईसीसी है, उसके द्वारा ओडीआई रैंकिंग में नंबर 1 बैट्समैन 27 january के अनुसार से किसका है? तो ये है डेविड वार्नर, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। डेविड वार्नर को नंबर 1 अभी जो है आईसीसी ओडीआई रैंकिंग है 27 january के अनुसार से। और सेकेंड नंबर पर है एबीडी, एबी डिविलियर्स, जो कि साउथ अफ्रीका के हैं, एबी डिविलियर्स साउथ अफ्रीका के, अ, बैट्समैन। और थर्ड नंबर पर है इंडियन कैप्टन विराट कोहली, इनका जो है तीसरा स्थान है ओडीआई में। फिर चलते हैं V Shanmugathan resigned as the governor of which state recently. ये जो है रिजाइंड किए हैं, गवर्नर थे, तो किस स्टेट के गवर्नर थे ये पूछा गया है कि V Shanmugathan resigned as the governor of which state recently. ये मेघालय के गवर्नमेंट थे, मेघालय के गवर्नमेंट से इन्होंने, अ, गवर्नर से जो है इन्होंने रिजाइन दे दिया, राज्यपाल थे मेघालय के, तो वी शनमुगथन ने रिजाइन दे दिया और राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने इस रिजाइन को एक्सेप्ट भी किया। The T twenty blind cricket world cup, T twenty blind cricket world cup 2017 किस कंट्री, कौन सा देश होस्ट करेगा? तो the T twenty blind cricket world cup 2017 जो है इंडिया होस्ट करेगा। इंडिया जो है, इंडिया में T twenty blind cricket world cup होगा। ये जो है 29 जनवरी से लेकर 12 फरवरी 2017 तक चलेगा इनका मैच। आपको बता दें कि इसमें जो है बहुत सारे कंट्री पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इंडिया को छोड़कर जो है पाकिस्तान भी है, श्रीलंका भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है, तो बहुत सारे कंट्री है। और राहुल द्रविड़ जो है इनके ब्रांड एम्बेसडर हैं इस टूर्नामेंट के। ब्रांड एम्बेसडर जो है T twenty blind cricket world cup 2017 के ब्रांड एम्बेसडर हैं राहुल द्रविड़। फिर चलते हैं, who was awarded with the gallantry award Ashok Chakra on sixty eighth Republic Day of India. तो इंडिया के सिक्सटी एट रिपब्लिक डे अभी मनाए हम लोग, अ, 26 जनवरी 2017 को। अ, ये जो अड़सठवां गणतंत्र दिवस था, तो इसमें जो है गैलेंट्री अवार्ड दिया गया, अशोक चक्र दिया गया, गैलेंट्री अवार्ड अशोक चक्र। तो किसे मिला? तो ये हंगपन दादा को मिला है। हंगपन दादा मरणोपरांत इनको जो है मिला है, हंगपन दादा को अशोक चक्र से सम्मानित किया गया है। अ, इनके, अ, जो, अ, स्वर्गीय हंगपन दादा हैं, इनके लिए जो है जो अवार्ड लिया उनकी वाइफ ने लिया, अ, राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के हाथों से। तो ये आपको बता दें कि जो मैंने अशोक चक्र जो है ये ऑलरेडी हमने कवर किया हुआ है। अगर आप हमारा, अ, वीडियो देखेंगे जो मैंने, अ, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, उसमें भी मैंने बताया था कि जो इस साल जो है जो रिपब्लिक डे के दिन 7 लोगों को पद्म विभूषण के लिए, फिर 7 लोगों को पद्म भूषण के लिए और 75 लोगों को पद्मश्री से सम्मानित करने का घोषणा किया गया है, और अशोक चक्र के लिए हंगपन दादा को। तो ये जो है हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, उसका नाम आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, वीडियो अवेलेबल है, आप हमारे चैनल्स के पे जाके देख सकते हैं। फिर है Alexander, Alexander Kadakin who passed away recently was the ambassador of which country to India. मतलब किस देश के एम्बेसडर थे अलेक्जेंडर काडाकिन? तो ये रूस के थे, रूस के थे। आपको बता दें कि 26 जनवरी 2017 के दिन, आ, इनका देहांत हो गया अलेक्जेंडर काडाकिन का। बहुत लॉन्ग समय तक, आ, रूस से रहने वाले, आ, जो ब्रांड एम्बेसडर थे, इंडिया में रहने वाले ब्रांड एम्बेसडर थे, वो थे अलेक्जेंडर काडाकिन। ये बहुत लंबे समय तक सर्व किए और इनका जो है देहांत हो गया, ये पास्ट अवे हो गए। तो ये रूस के ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर थे। ट्वेंटी एथ नंबर है कि which famous building light up on twenty fifth January in tri colours to mark sixty eighth Republic Day of India. आप लोगों ने देखा होगा फेसबुक पर बहुत सारे लोग लाइव भी दिखा रहे थे कि बुर्ज खलीफा जो है, बुर्ज खलीफा इनको जो है ट्राई कलर से, एलईडी लाइट से, ट्राई कलर से, भारत के तिरंगा झंडा से इसे मतलब उस तरह से लाइटनिंग अप कर दिया गया था। तो ये वर्ल्ड का बुर्ज खलीफा जो है वर्ल्ड का टॉलेस्ट बिल्डिंग है, सबसे लंबा बिल्डिंग है। तो वहाँ से इस बार का जो गणतंत्र दिवस का चीफ गेस्ट थे वो थे शेख मोहम्मद बिन जईद। ये जो ऑफिशियल विजिट पर आए थे शेख मोहम्मद बिन जईद, प्रिंस हैं यूएई के, तो ये न्यू दिल्ली आए थे। तो इन्होंने जो है यूएई ने भारत के गणतंत्र दिवस के सम्मान में बुर्ज खलीफा को लाइटनिंग अप किया एलईडी से। उन्होंने भारत के तिरंगा झंडा के तरह से जिस तरह का ट्राई कलर होता उस तरह से उन्होंने सजाया बुर्ज खलीफा को, ठीक है। तो ये शो करता है अपने आप में कि भारत और यूएई के साथ एक अच्छा रिश्ता अभी है और स्ट्रॉन्ग रिश्ता को ये शो करता है। Which state will become the Indian state to opt for electronic transmission of postal ballot to service voter. तो ये देखिए postal ballot, electronic transmission of postal ballot, तो ये जो है कौन सा इंडियन स्टेट गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया पहली बार? तो ये देखिए ये किए है गोवा में। गोवा में चुनाव होने वाला है, तो गोवा में इलेक्शन को लेकर जो है electronic transmission of postal ballot का स्टार्ट किया गया है। तो ये अच्छा इनिशिएटिव है, समझते हैं हम। Which movie equals record with 14 nomination of Oscar 2017? 14 bar nomination किस मूवी को किया गया 2017 में, इक्वल्स किया रिकॉर्ड को? इस ये है ला ला लैंड। ला ला लैंड जो है ये equals the 14 nomination record of Oscar 2017। Previously जो है पहले जो है टाइटेनिक और ऑल अबाउट ईवी, ये दो मूवी जो है 14 बार जो है नॉमिनेशन हुआ था ऑस्कर में, और ये ला ला लैंड भी 14 बार नॉमिनेट हो चुका है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who releases National Action Plan for Children? Who releases National Action Plan for Children, इसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं? एन ए पी सी 2016।
on 24 January 2017? 24 जनवरी 2017 को किसने जो है national action plan for children release किया? तो ये मेनका गांधी ने किया है। मेनका गांधी ये वुमेन और चाइल्ड का वेलफेयर मिनिस्टर है मेनका गांधी। तो इन्होंने जो है एन ए पी सी 2016 रिलीज किया। फिर है वरिष्ठता, वरिष्ठ पेंशन, वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना जो कि, अ, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टार्ट किया है। वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना 2017 will be implemented through, किसके द्वारा इम्प्लीमेंट किया जाएगा? जो 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोग हैं उनके लिए वरिष्ठ जो है, अ, पेंशन बीमा योजना 2017 लाया गया है। तो इनका ये जो इम्प्लीमेंट करेगा ये life insurance corporation of India L I C, L I C जो है इम्प्लीमेंट करेगा। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कमेटी है ये, अ, तो एल आई सी जो है इनको इम्प्लीमेंट करेगा वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना। Which country withdraw from trans Pacific partnership deal on twenty third January 2017? आप जानते हैं कि न्यूली इलेक्टेड जो अभी यूएसए के प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, वो जो है काफ़ी बड़े-बड़े डिसीजन ले रहे हैं यूएसए के अंदर। उन्होंने जो है trans Pacific trade, trade partnership जो है, ट्रांस पैसिफिक ट्रेड पार्टनरशिप जो है व्यवसाय का जो ट्रांस पैसिफिक जो पार्टनरशिप था उसको जो विड्रॉ कर लिया है। तो ये किसने किया है? तो यूएसए ने किया है। आपसे पूछा जा रहा है किस कंट्री ने किया है, तो यूएसए ने किया है, ये विड्रॉ कर लिया trans Pacific trade partnership. Which is the first Indian stock exchange to hit the capital market through IPO on twenty third January? कहता है कि कौन ऐसा फर्स्ट इंडियन स्टॉक एक्सचेंज है जिसने कि कैपिटल मार्केट जो है आईपीओ के तेईस जनवरी को, अ, कैपिटल मार्केट जो है, अ, हाईएस्ट पर था, हिट किया कैपिटल मार्केट। तो ये है Bombay stock exchange. Bombay stock exchange ने ये फर्स्ट इंडियन स्टॉक, अ, एक्सचेंज है to hit the capital market through IPO. Who confirms, who confers national bravery award to children on twenty third January 2017? तेईस जनवरी 2017 को किसने जो है नेशनल ब्रेवरी अवार्ड बच्चों को दिया? तो ये पीएम नरेंद्र मोदी ने दिया। पीएम नरेंद्र मोदी ने जो है नेशनल ब्रेवरी अवार्ड जो है ब्रेव बच्चों को तेईस जनवरी 2017 को सम-, दिया उसको, ठीक है। तो ये आपका जो है पार्ट वन जो हम इसी ज-, यहाँ पर, अ, इस लेक्चर को एंड करते हैं। तो अब जो है पार्ट टू current affair का हम कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके आपके लिए लाएं जनवरी का। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, इसको शेयर कर सकते हैं। और जो लोग Online Study चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग Online Study चैनल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much friend for watching this video. Thank you, thank you so much.